आज बनाएँगे संतरे का जैम। बहुत ही टेस्टी जैम होता है ये। ब्रेड पर लगाकर सैंडविच बनाएँ या पराठे के साथ बच्चों को खिलाएँ, उन्हें बहुत पसंद आता है। नमस्कार, NishaMadhulika डॉट कॉम में आपका स्वागत है। तो शुरू करते हैं। ये चार कीनू वज़न में 850 ग्राम। आप कीनू या संतरे कोई भी ले लीजिए, एक ही बात है। तो सबसे पहले हम इन्हें छील कर इनका पल्प निकालेंगे। अब ये ऊपर जो वाइट वाइट जितना भी दिख रहा है आपको, सब हटा दीजिए, सारे थ्रेड्स हटा दीजिए। अब ये संतरे की सारी फाँकें इस तरीके से आप खोल लीजिए। एक फाँक उठाइए और चाकू की हेल्प से इसका ये सामने वाला धागा हटा दीजिए, यानी इसको खोल लीजिए। इसमें जो बीज होंगे वो हटाने हैं। तो ये देखिए दो बीज इसमें दिख रहे हैं, दोनों हटा दीजिए। और ये पीस आप जैम बनाने के लिए प्याले में रख लीजिए। और बाकी जो ये पार्ट दिख रहा है ना थोड़ा सा, ये तो पल्प है, और ये जो इसकी कवरिंग है ये हमारे बहुत काम की है। इसमें pectin होता है तो हमें अलग से pectin नहीं डालना पड़ता। और ये जो धागे हैं इनमें हल्की सी बिटरनेस होती है, इसलिए हटाना ज़रूरी है। ये चारों संतरे इसी तरीके से खोलकर, बीज हटाकर, धागे हटाकर तैयार कर लिए। और ये एक संतरे का छिलका हमने रख लिया है, इसे हम अपने जैम में डालेंगे, लेकिन इसका जो वाइट पार्ट है वो हटा देंगे। तो इस तरीके से हल्का हल्का इसे खुरचते हुए हटाना है, क्योंकि इस वाइट पार्ट में होती है बिटरनेस, ये अच्छा नहीं लगता। तो ये देखिए ऑलमोस्ट ये पीला पीला निकल आया। बस इसी तरीके से ये बचे हुए तीन छिलके भी तैयार कर लिए। 800 ग्राम संतरे थे, इसमें 600 ग्राम पल्प निकला है, हमने वेट कर लिया है। और इसी के बराबर हम चीनी ले लेंगे। इसको ग्राइंड कर लिया। अब आइए गैस के पास। ये एक कढ़ाई और इसमें डाल दिया ये सारा ग्राइंड किया हुआ पल्प। फ्लेम ऑन। और 600 ग्राम पल्प था, 600 ग्राम चीनी ले ली, यानी पल्प के बराबर। और अब इसे कुक कीजिए। तो शुरू में फ्लेम हाई रख लेते हैं। पहले तो इसे चीनी घुलने तक कुक करते हैं, चलाने का बराबर ध्यान रखेंगे। बस अब आपको इसमें कुछ नहीं करना है, चलाते जाना है और कुक होने देना है। ये जो हमने छिलके तैयार किए थे इन्हें पतला पतला काट लेंगे, एकदम पतला पतला जूलियन टाइप का। ज़्यादा चौड़ा छिलका है तो आप इसको बीच में से दो कर लीजिए। ये आधा ही छिलका हमने काटा है, इतने जैम के लिए यही सफिशिएंट है। चीनी पूरी घुल गई है और अच्छा सा उबाल आ गया है इसमें। हम इसे थोड़ी थोड़ी देर में चलाते हुए कुक करते रहेंगे जब तक कि ये गाढ़ा नहीं हो जाता। और जो जूलियंस बनाए थे छिलके के, वो भी इसमें आप डाल देते हैं। तो अभी तो फ्लेम तेज़ है क्योंकि ये काफ़ी पतला है, जब ये गाढ़ा होने लगेगा तब फ्लेम को धीमा कर देंगे। इसे 15 मिनट मीडियम हाई फ्लेम पर कुक कर लिया। कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गाढ़ी हुई है, अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा फूड कलर, आधी पिंच का भी आधा। आपके पास लिक्विड फूड कलर हो वो भी डाल सकते हैं, आप बिना कलर के भी बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा कलर डाल देंगे तो उससे ये ऑरेंज दिखने लगेगा एकदम। और ये दो Cinnamon के टुकड़े ले लिए, इनसे इसमें अच्छी सी खुशबू आएगी। वैसे तो संतरे की खुशबू ही बहुत अच्छी होती है, लेकिन Cinnamon की जब मिक्स होगी तो और अच्छा लगेगा। और बस आप इसे मीडियम हाई फ्लेम पर ही लगातार चलाते हुए कुक करते रहिए जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी जैम वाली नहीं आ जाती। अभी इसे हमने 20 मिनट कुक कर लिया, काफ़ी थिकनेस आ गई है। देखिए स्पैचुला के ऊपर जमने लगा ये। और 2-3 मिनट कुक कर लेते हैं, फिर चेक करते हैं। 5 मिनट और कुक कर लिया और देखिए ये काफ़ी गाढ़ा दिखाई देने लगा है। ये देखने में थोड़ा सा पतला लग रहा है अभी, लेकिन बाद में ये एकदम गाढ़ा हो जाता है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा करेंगे तो वो जम जाएगा। तो इसे हमें इसी स्टेज पे छोड़ना है। आप इसे प्लेट में डाल के देखेंगे तो देखिए पूरा गाढ़ा जैम है, थोड़ा सा चलता दिखाई दे रहा है क्योंकि अभी ये गर्म है। अगर इसे डाल के आप ठंडा होने देंगे बिल्कुल सेट हो जाएगा। फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं, इसके बाद निकालते हैं। ठंडा हो गया और ये पूरी तरीके से जम गया। आप प्लेट को टेढ़ा कर रहे हैं लेकिन ये बिल्कुल नहीं जा रहा अपनी जगह से नीचे। और कढ़ाई का भी थोड़ा ठंडा हो गया है। अब इसे निकाल लेते हैं प्याले में। संतरे का जैम बनकर तैयार है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है। अभी ये देखने में थोड़ा सा पतला लग रहा है, लेकिन बाद में ये सेट हो जाएगा, गाढ़ा हो जाएगा। इसे पूरी तरह से ठंडा होने के बाद किसी भी कांच के साफ सूखे कंटेनर में भरकर रख लीजिए और साल भर से भी ज़्यादा रखकर खाइए, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता। और बनाने का तरीका तो आपने देखा ही कितना आसान है। जैम बना रहे हैं, वो जैसे ही थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए उसको प्लेट पर डाल के देखिए, ज़्यादा रनिंग कंसिस्टेंसी ना हो, ठंडा हो जाए, सेट होने लगे। उसको ज़्यादा देर तक मत कुक कीजिए, ज़्यादा गाढ़ा मत कीजिए। अगर उसे पका पका कर आप ज़्यादा गाढ़ा कर लेंगे तो बाद में ये जैम बहुत ज़्यादा एकदम जम जाएगा, वो जैम जैसा नहीं रहेगा। तो आप इसे बनाइए, खाइए और बताइए कैसा लगा। और ये भी बताइए कि मुझे आपके लिए और क्या बनाना है। अगर मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। लाइक और शेयर भी कर दीजिए।